हाई गाईज, विल्कम टू नीव वीडियो, आज गी वीडियो है Pulsar 125 Neon BA6 बर्सेस Pulsar 150 Neon BA6 की बारे में बेसिकली इन दोनों बाइक की जो भर look and design है वो अल्मोस्ट एक जैसा है लेकिन दोनों बाइक की internal specification तो अलग अलग है तो आप में से जो भी confused है कि इन दोनों Pulsar में से बेस्ट Pulsar कौन सा है तो आप इस वीडियो के इन दोनों बाइक की price और features compare करके बताऊंगा कि इन दोनों बाइक में से बेस्ट बाइक कौन सा है और आपको कौन सा बाइक खरिदना चाहिए तो गाई सबसे पहले बात करते है look and design की 125 नियोन और 150 नियोन देखने में एक जैसा लगदा है लेकिन दोनों बाइक की अंदर छोटे मोडे differences है जहाँ पर सबसे पहले बात करते है tank owl की 150 नियोन की अंदर आपको tank owl मिलेगा लेकिन 125 गे अंदर tank owl नहीं मिलेगा और इसकी लाबा color option की बात करे तो pulsar 125 नियोन की अंदर आपको दो color option मिलेगा जो है neon blue और neon red और pulsar 150 नियोन की अंदर तीन color option मिलेगा जो है neon yellow, neon red और neon silver एनियोए features की बात करे तो 125 नियोन की अंदर engine मिलेगा 124.4 cc का single cylinder DTSI air cool electronic fueling generation की system हाँ गाइस आपने साइस होना इस बाइक की अंदर आपको मिलेगा electronic fi इसके लाबा power figures की बात करे तो maximum power produce करता है 12 ps का जो 8500 rpm की साथ और maximum torque produce करता है 11 nm का जो 6500 rpm की साथ और दूसी दरफ नियोन 150 के अंदर engine मिलेगा 149.5 cc का single cylinder DTSI air cool fuel injected engine जहाँ पर power figures की बात करे तो maximum power produce करता है 14 ps का जो 8000 rpm की साथ और maximum torque produce करता है 13.4 nm का जो 6000 rpm के साथ मतला obviously आपको powerful engine मिलेगा pulsar on 50 के अंदर उसके साथ ही power and torque भी आपको ज्यादे मिलेगा pulsar on 50 की अंदर tire size and breaking system की बात करे तो 125 neon की अंदर आपको 2 भेंड मिलेगा जहाँ पर disc band की front side में आपको मिलेगा 240 m का disc brake और drum band की front side में आपको मिलेगा 170 m का drum brake उसके साथ ही rear side में आपको मिलेगा 130 m का drum brake और आपको मिलेगा cbs उसकी लाबा tire size गी बात करे तो इस bike की दोनों side में आपको मिलेगा tubeless tire जिनमें front tire का size 80 by 100 जो आथा है 17 inch अला हुल के साथ और rear tire का size 100 by 90 जो आथा है 17 inch अला हुल के साथ और दूसी तरफ 150 neon की front side में आपको मिलेगा 240 m का disc brake और यह side में आपको मिलेगा 130 mm का drum brake उसके साथ ही single child ABS ब्रेकिंग आपको जबरदर्थ मिलेगा Pulsar on 50 की अंदर इस की लाबा इस bike की दोनों side में आपको मिलेगा tubeless tire जिनमें front tire का size 80 by 100 जो आथा है 17 inch अला हुल के साथ और rear tire का size 100 by 90 जो आथा है 17 inch अला हुल के साथ मतलब tire की size दोनों bike की एक जैसाई है bike dimension और mileage गी बात करे तो 125 नियोन की mileage गी बारे में अभी भी कुछ पता नहीं चला है लेकिन BS4 में इस bike का mileage दा 55 की पर लिटर की और bike dimension की बात करे तो इस bike की overall length थे 1055 mm का overall OE थे 755 mm का ground clearance आपको मिलेगा 165 mm का और इस bike की weight है 140 kg और दूसरी दूसरी दर आप 150 नियोन की mileage गी बात करे तो इस bike की mileage गी बारे में भी अभे भी कुछ पता नहीं चला है लेकिन BS4 में इस bike का mileage दा 65 mm की BS6 में आपको ज्यादा मिलेगा और इस bike की mileage ज्यादा होने की main जो reason है वो इस bike के अंदर आपको मिलता है fuel injection की system जो pulsar 125 की अंदर आपको क्लेंस आपको मिलेगा 165 mm का मतर ग्राउंड क्लेंस दोनों बाई की एक जैसा है ओट की बात करे तो इस bike की weight है 144 kg मतर ओट की मामले में थोड़ा भारी है pulsar 150 एडिसल फिचेस आपको मिलेगा तिन स्पोकिक फोर्क प्रेट साइड में आपको मिलेगा twin gag socks इसकी लाब है एड दूसी दरब 150 नियोन की फॉर्ण साइड में आपको मिलेगा तिल स्पोकिक फोर्क और एड साइड में आपको मिलेगा 5-way adjustable nitrog shock absorber इसकी लाब है एडिसल फिचेस आपको मिलेगा हलोजीन हेल लैंप, LED टेल लैंप, पाइलोट लैंप, डिजिटल प्लस अनलोग कॉंसोल, 50 फ्यूल टैंक, सेल्पन, किक स्टार्ट, फाइड स्पीड ग्यार बोक्स, मतलब एडिचल फिचेस दुनों बाइक की एक जैसा है, प्राइसेंग की बात करे तुँ 125 नियोन की अंदर आपको दो भेंड मिलेगा, जहां पर ड्राम भेंड का प्राइस से 61,140 रूपीज एक सो आप बात आती, इन दोनों बाइक में से बेस्ट बाइक कौन सा है, और आपको कौन सा बाइक खरिदना चाहिए, तो गईज मैं अप से भी कोई सिंप्ल एक बात कहना चाहता हूँ, कि अगर आपकी बजेट कम है, तो 125 नियोन, ड्राम भेंड आपकी लिए बेस्ट आप्शन होगा, हामें मान था हूँ, इसका प्राइस पलसर 125 से ज्याधा है, लेकिन इस बाइक के अंदर आपको बहुत सारी फीचर्स मिलता है, जो 125 गे अंदर नहीं है, तो गैस आप अपनी बजेट एंड नीड गो ध्यान में रखते हुए, इन दोनों बाइक में से कोई भी एक ब सकते हो, तो गैस आपको क्या लगदे, पलसर 125 निवान और पलसर 150 निवान की बारे में, और आप मुझे कोई बॉक्स में बताइए, कि फीचर्स की हिसाब से इन दोनों बाइक में से आपको बेस्ट बाइक कोई साल लगा, आपको जो भी लगदे कोई बास इतना ही, अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी, तो लाइक से आपको ज़रूर कीजिए, उसक ऐसा चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, तो गैस थैंक्स पर वाचिंग